Hey everyone, welcome back to your own channel the financial literacy. मैं हूं आपकी दोस्त राधी। सो लास्ट वीक हमने बहुत ही ज़बरदस्त ANALYSIS किया था Nifty में, एंड अगर आप देखोगे तो उसके अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस रही है। अभी हम ANALYSIS करेंगे, हमारे सेटअप की ANALYSIS करेंगे, प्लस में नेक्स्ट वीक के लिए हमारा क्या व्यू रहने वाला है वो हम चीज़ें यहाँ पर सारी ANALYSIS करने वाले हैं। सो, सबसे पहले तो ये this is our Telegram channel, आप जाके यहाँ पर टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। There is a Disclaimer कि यहाँ पर मैं कॉल्स नहीं देती हूँ, अगर आप पुट या सी साइड में कुछ मिल जाएगा, आपका कुछ पैसा बन जाएगा, ऐसा कुछ, अ, देखने के लिए एंड ऑब्जेक्टिव्स अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो मत करो, क्योंकि ऐसा यहाँ पर कुछ नहीं है। मेरे एक्सपीरियंस के बेसिस पर मेरा जो व्यू है, कुछ लेवल्स है, कुछ पैटर्न्स है जो मैं सिखा भी रही हूँ, उन्हीं के बेसिस पर यहाँ पे मेरा एक जो को-, जो भी मेरा एक व्यू होता है वो यहाँ पर आता है। And one more important thing जो अब मैंने स्टार्ट कर दिया है हर वीडियो में बोलना, मैं दोबारा से बोल रही हूँ ये वाली सारी चीज़ें कि किसी भी चैनल से कॉल डायरेक्ट बाय करना, किसी ने लेवल ऐसा बोल दिया कि ये सी बाय कर लो, ये पी बाय कर लो, इतने प्राइस पे बाय कर लो, this is banned by SEBI. Because you guys are join with me, तो इसीलिए मुझे ये वाली चीज़ें रहती हैं कि आप कहीं पे जाके गलत जगह से ना सीखो और ना वहाँ से अपनी कैपिटल वेस्ट कराओ। इवन इसी के लिए मैंने रिसेंटली एक मैसेज भी डाला था, क्योंकि इलेक्शन के टाइम पे बहुत सारे लोगों ने अपना पैसा इसी तरीके से कहीं से कॉल लेके पुट लेके वेस्ट किया है। तो ऐसा नहीं लेना है जब तक आप, अ, जो है अपने बेसिस पर ANALYSIS नहीं कर लेते, उसी के अकॉर्डिंग आपको ट्रेड करना है। So this is a disclaimer and this is a guidance also, जो आप ले भी सकते हो, क्योंकि वाकई में आपकी कैपिटल है, आप जो करना चाहो, अ, अल्टीमेटली आपका डिसीजन। सो अब स्टार्ट करते हैं ANALYSIS के बेसिस पर कि नेक्स्ट वीक के लिए हमारा क्या व्यू रहने वाला है। सबसे पहले तो, तो जो ये चार्ट बनाए ये बहुत ही ज़्यादा हार्ड है इस टाइम पे for the beginners to understand कि चार्ट का फॉर्मेशन क्या है, क्योंकि कुछ प्राइस एक्शन नहीं है इसमें, कुछ भी ऊपर नीचे कैंडल्स हमें दिख रही है। So, uh, this is the basic, but हम धीरे धीरे समझ जाएंगे। सो लास्ट वीक जब ANALYSIS हुआ था यहाँ पे, तो मैंने आपको क्या बोला था कि एक ये कैंडल बनी थी एंड क्योंकि एक दिन में काफ़ी अच्छा शार्प फॉल हमें देखने को मिला। Next day I told you कि यहाँ पर एक जो है इनसाइड कैंडल बनी है और इनसाइड कैंडल बनने के बाद अगर प्राइस जिस डायरेक्शन में, अ, इस बड़ी वाली कैंडल को तोड़ेगा और, अ, जो वहाँ पे क्लोजिंग दे देगा, तो उसी डायरेक्शन में मैं आगे आने वाले टाइम में कुछ मोमेंटम दिखेंगे। तो हालांकि यहाँ पे प्राइस ने अपसाइड का ही एक जो है मोमेंटम यहाँ पे दिया है एंड सेम प्राइस ने एक दिन में जो फॉल दिया था अगले तीन दिनों में रिकवर हो गया है। सो अराउंड सेम ही लेवल है जहाँ से प्राइस गिरा था, अ, वापस से उसी सेम लेवल पे आते हुए हमें दिख रहा है। सो यहाँ पर अब हमारे लिए क्या व्यू है, क्योंकि काफ़ी टाइम से ये बहुत बड़ी रेंज बन चुकी है, इवन दिसंबर से अगर आप देखोगे तो अभी यहाँ पर जून चल रहा है। सो काफ़ी अच्छे मंथ्स लगे हैं इस रेंज को बनने में एंड यहाँ पर काफ़ी अच्छी बाइंग सेलिंग जो पोजीशंस है वो भी मेंटेन्ड है। सो जैसे ही ये जो लेवल है अब जो हमारा ऑल टाइम हाई वाला ये निकलता है तो हमें काफ़ी अच्छा लेवल और रैली अपसाइड में देखने को मिलेगी।
हालांकि जितने पॉइंट की ये रेंज है उतनी तो देखने को मिलेगी, तो 10% का मूव ऊपर का हम देख सकते हैं, क्योंकि जितना रेंज मार्केट बनाता है ना, चाहे पैटर्न फॉर्मेशन में बनाए चाहे कैसे भी, और जिस डायरेक्शन में वो ब्रेकआउट देता है उस डायरेक्शन में मोमेंटम दिखता है। सो 25,700 के अराउंड हमारा यहाँ पे है टारगेट, तो उस डायरेक्शन में हम मूव मोमेंटम देखेंगे यहाँ पे प्राइस को चाहते हुए। अगर इन केस प्राइस अपना जो हमारा सेकंड व्यू भी है यहाँ पे अपना ये वाली जो कैंडल है इसका लो ब्रेक कर देता है तो हम सेम 10% का मोमेंटम डाउन साइड भी देख सकते हैं। बट अगर मैं सिर्फ बायस्ड होके बोलूँ यहाँ पे, तो अभी मार्केट में ऐसा कुछ शॉकिंग नहीं है कि यहाँ से डायरेक्ट गिर जाएगा प्राइस। वैसे भी जब इलेक्शन वाले दिन भी इतना ज़्यादा गिरा था तो भी सब इतना ज़्यादा शॉक में थे कि क्यों गिर गया, बट ऑब्वियसली इवेंट डे होता है। एंड एक चीज़ मैं आपको ज़रूर यहाँ पे इन्फॉर्म करूँ, देखो प्राइस कभी भी अगर इतने तेज़ी से एक बार गिरता है ना तो उतने ही तेज़ी से इंटू टू करके वो उठ भी जाता है, ठीक है। क्योंकि अगर प्राइस, क्योंकि हमारे मार्केट में कोई रिसेशन नहीं आया, डिप्रेशन नहीं चल रहा है, वो जस्ट इवेंट था और इवेंट में मार्केट में इसी तरीके से मोमेंटम्स आते हैं, ठीक है। तो क्योंकि ये इवेंट बेस्ड पे प्राइस बहुत ज़्यादा गिर गया, इसलिए मैं उस दिन भी बोल रही थी कि इतना पी साइड मत ट्रेड हो, इतना एग्रेसिव नहीं होना है, नहीं पता चल रहा कि वो कहाँ जा रहा है, क्योंकि ऐसे चीज़ें आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, वरना तो आप मार्केट में भगवान ही बन जाओगे। तो मार्केट कुछ कर रहा है उसको करने दो, लेकिन जो पिछले हमने प्राइस को बार-बार चार्ट को रीड करा है उससे यही देख के समझ आता है कि प्राइस कभी भी एकदम से गिरता है तो वो बहुत जल्दी उठता भी है। एंड एकदम से गिरने वाले टाइम पे जो पैनिक होता है उसमें हमें अपनी पोजीशंस ऐड करनी चाहिए। इसलिए मैं टेलीग्राम पे बार-बार बोल रही थी कि you can average out your positions, जो आपको स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट है उसको और ले लो अगर आपके पास फंड अवेलेबल है तो। और ऐसे चांसेस मार्केट में एक्चुअल में गोल्डन अपॉर्चुनिटी होते हैं आपके पोर्टफोलियो बढ़ाने के लिए, ठीक है। सो यहाँ से अब दोबारा से मार्केट हमें रिकवर करते हुए तो दिखी गई। सेम हमारे टाइम पे कोरोना और कोविड वाले टाइम पे भी हुआ था कि प्राइस एकदम से गिरा था और फिर इंटू टू बढ़ा था मार्केट में। सो ऐसे इवेंट्स आते रहते हैं छोटे मोटे, वो वीकली और मंथली टाइम फ्रेम पे आया था, ये डेली टाइम फ्रेम पे आ गया, लेकिन हमें इस चीज़ का फ़ायदा उठाना चाहिए, ठीक है। सो यहाँ पर हमारा इस तरीके से व्यू है। अगर आप banknifty में देखोगे तो banknifty में हमें वीकनेस दिख रही है। Nifty में जो चलो अदर इंडेक्सेस है, banknifty में वीकनेस इस चक्कर में क्योंकि banknifty में अभी तक जहाँ से फॉल आया था उस लेवल तक प्राइस गया नहीं है, हालांकि, अ, Nifty में वो प्राइस उस तरीके से जा चुका है। सो यहाँ पे एक अच्छा, अ, काफ़ी अच्छा जो मोमेंटम है हमें यहाँ पर banknifty में दिखा है। जैसे ये रेंज स्क्वीज होती है और हमें काफ़ी अच्छा एक ब्रेकआउट मिलेगा तो हम दोबारा से काफ़ी अच्छा लेवल इसमें देख सकते हैं। इवन जहाँ से इसका एक लो जो बना था एंड जो नेक्स्ट स्विंग बना है इसमें अगर आप देखोगे तो यही सेम मोमेंटम 20% के अराउंड का हमें अपसाइड भी देखने को मिलेगा। So this is the target upside में अगर ब्रेकआउट होता है तो, क्योंकि काफ़ी अच्छे टाइम से banknifty की रेंज जो हमने अक्टूबर से ली है तो अराउंड 9 टू 10 मंथ्स हमने ईजिली ले लिए हैं, तो इसीलिए इसका काफ़ी अच्छा रेंज का जब ब्रेकआउट देखने को मिलेगा तो हमें रन भी अच्छा देखने को मिलेगा। नाउ एक बार हम, अ, जाते हैं 5 मिनट टाइम फ्रेम पे एंड यहाँ पर हम समझते हैं कि प्राइस में किस किस तरीके से मोमेंटम्स रहा और हमारे क्या क्या ट्रेड बनते थे।
सो मंडे से स्टार्ट करते हैं। Basis our trend trading setup हमारी कोई एंट्री यहाँ पर नहीं फॉर्म हुई है, प्राइस पूरी तरीके से रेंज में था। इस दिन अगर आप देखोगे तो यहाँ पर भी हमारी ऐसा कुछ खास एंट्री नहीं बनी थी क्योंकि डायरेक्ट प्राइस में फॉल आया जा रहा था, बट यहाँ पर इनसाइड कैंडल के बेसिस पर कोई एंट्री नहीं थी, ठीक है। अगर आप नेक्स्ट जो दिन है यहाँ पर देखते हो तो हमारी एक एंट्री फॉर्म हुई थी यहाँ पर बेसिस हमारा जो डब्लू पैटर्न था उसके बेसिस पे, ठीक है। एंड इस बेसिस के पैटर्न पे मैंने आपको जो हमारा पब्लिक चैनल है वहाँ पे भी दिया था, क्योंकि ये सारा और बेसिकली जो मेरा प्राइस सेक्शन है यहाँ पर हमारा जो पेड ग्रुप है ईओडी, इसमें मैं शेयर करती हूँ कि हमारा यहाँ पर क्या व्यू रहने वाला है और किस डायरेक्शन में मार्केट को हम देख सकते हैं। तो सेम चीज़ें मैंने उस दिन पब्लिक चैनल पर भी दी थी एंड काफ़ी अच्छा एक वन साइड का मोमेंटम हमें देखने को मिला। इस दिन प्राइस थोड़ा रेंज बाउंड रहेगा, ये तो एक्सपेक्टेड ही था और ये मैंने बताया भी था। And this is the next day again कि प्राइस जो है इसने फ्राइडे को काफ़ी अच्छा मोमेंटम दिया। इवन हमारा जो ट्रेंड ट्रेडिंग सेटअप था first candle with inside candle, उसके बेसिस पर भी बहुत अच्छा टारगेट यहाँ पर आया है। सो, ये हमारे कुछ वीक के रहे हैं एनालिसिस, और आज जो जिस तरीके से वीक की परफॉर्मेंस थी वो मैं ईओडी में एक लेने वाली हूँ लाइव क्लास, उसमें मैं शेयर करूँगी बेसिस सेटअप। अगर आपको ज्वाइन करना है और सीखना है तो उसका डिस्क्रिप्शन मैं यहाँ पर शेयर कर दूंगी पब्लिक चैनल पे, वहाँ से आप देख सकते हो। I am going to launch one webinar जो संडे को होने वाला है, यानी कल होने वाला है, उसका डिस्क्रिप्शन भी आपको मिल जाएगा। प्लस में there is one more update, अगर आपको forex में ट्रेड करना है, क्योंकि मैंने ये अभी स्टार्ट ही किया है एंड हमारा ग्रुप भी है एक, उसका लिंक भी आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो। So this is the thing जो हमने अभी रिसेंटली मैंने स्टार्ट किया है और इसमें हम पैटर्न ट्रेड कर रहे हैं। सो, अभी यहाँ पर एक head and shoulder pattern formation जो है उसका चल रहा है एंड उसके बेसिस पर हम इसे अब ट्रेड करने वाले हैं। एंड मैंने ये ऑलरेडी जो है हमारे forex जो ग्रुप है उसमें मैंने ऑलरेडी ये शेयर कर दिया, अगर आप यहाँ पर जाके देखोगे तो दिस इज़ द ग्रुप, आप जाके इसको ज्वाइन कर लो। ये प्राइवेट चैनल है तो इसका लिंक सिर्फ मुझसे ही मिल सकता है, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो, तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है। कुछ और डाउट है तो आप पूछ लेना, आप यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में भी जो है कमेंट सेक्शन में भी डाल सकते हो। एंड प्लस में अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो do like this video, do share this video with all your loved ones, do subscribe the channel as well. With this thank you so much, be professional trader and happyfinancialliteracy.